हमीत आपको समय के Bowl बात करते हैं कि आख rolls अगर के बात करेंगे इसे इसे मिचोल कि बारे में जैener कि leichter आग्रोरपर दोस्तों आज साथ में साथ उनके डीटेल को भी जानेंगे कि कितना रिटॉर्ण है अगर तीन साल के रिटॉर्ण को सिर्फ देखें तो यह ऐसे फंडों में ओन दा एबरेज एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है ऐसे फंडों को आप पूर्फोलियो में भी रख सकते हो आप अगर आपको वाकई में 2020 में SIP और लंसम करना है तो ऐसे फंडों के साथ चूड़के आप इसको पूर्टफोलियो में रखके एक अच्छा रिटॉर्ण ले सकते हो अगर अगर इसके रिटॉर्ण की बात करें तो ओन दे एबरेज यह कहा जा सकता है कि कंपेर टू अदर मी पर्फॉर्मेंस बहुत अच्छा है तो चलिए डीटेल के साथ बात करेंगे लेकिन अभी तक चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब लाइक और सेर तो अब इस्टार्ट करें पहले की इन्फोमेशन की बात करते हैं जैसे कि आप देख पार हो मीचल फंड जो है एक्स मीचल फंड ट्रॉष्टी लिमिटेड है अगर आप सीओ और अभारे में चाहते तो मिस्टर चंद्रेश कुमार निकम जो है इसके सीओ अएमडी है कॉंप्लियंस ऑफिसर की बात करें तो मिस्टर दर्सन जी है वहीं पर अगर इन्वेस्टर सर्विस ऑफिसर की बात करें तो मिस फंड है जो Axis Mutual Fund के बहुत अच्छे फंड है चाहे वह hybrid fund हो चाहे वह equity fund हो और चाहे वह debt fund हो तो चलिए start करते हैं सबसे पहले जो best-selling Axis Mutual Fund है उसके बारे में जान लेते हैं कौन ऐसा फंड है जो सबसे ज़ादा market में sell हो रहा है सबसे ज्यादा लोग पसंद पारे है तो वो सबसे पहले excess long term equity fund direct plan है जो ELSA's category में आता है tax saving plan है अगर इसके risk की बात करें तो moderately high risk है वहीं पे अगर तीन साल के return की बात करें तो almost 15-16% के बीच में 3 साल का return है fund का AUM की बात करें तो almost इसका दो है 18,850 क्रोड का इसका AUM है total और वहीं पे अगर इसके दूसरे fund की बात करें जो best selling है वो access liquidity fund direct plan है जो liquid plan है category के अंदर आता है risk बहुत ही काफी low है तीन साल के return की बात करें तो 7.2% का इसका तीन साल का return है वहीं पे इसके fund AUM की बात करें तो almost 21,000 क्रोड का something का fund का AUM है वहीं पे अब तीसरा fund जो है जो सबसे ज़्यादा selling है access focus 25 fund direct plan जो focused fund है थोड़ा high risk है अगर इसके तीन साल के return को दिखा जाए तो 19% का return है तीन साल के अंदर वहीं पे अगर fund AUM की बात करें तो almost 7,189 तोड का इसका fund AUM है यह तो रहा best selling access mutual fund अब हम बात करेंगे best equity access mutual fund कौन ऐसे equity fund है जो access के जो best है तो आप जालनेते हैं कि best equity access asset mutual fund कौन कौन से है अगर देखा जाए तो सबसे पहले आप देख सकते हो access focus 25 fund direct plan है जो एक category focused fund के अंदर आता है थोड़ा सा risk इसमें जादा है अगर तीन साल के return की बात करें तो almost 18-19% का बीच में ये return देखने को मिला है fund size 7,000 क्रोड से भी उपर का fund size है वहीं पे अगर दूसरे fund लिया जाए जो equity access mutual fund है जो access blue chief fund direct plan है large cap category के इंदर आता है और इसके भी थोड़े risk high है अगर तीन साल के return की बात करें तो almost 17-18% का return यहां देखने को मिला है अगर fund size की बात करें तो almost 4,802 क्रोड का इसका fund size है तीसा fund जो है जो equity access asset mutual fund है वो access meet cap fund direct plan है जो meet cap category के अंदर आता है high इसमें risk है risk इसमें high है अगर इसके return की बात करें तो almost 15% का return यहां तीन साल के अंदर देखा गया है जो फूर्थ plan है वो access long term equity fund direct plan है जो एक ELSS category tax saving category के अंदर आता है अगर इसके risk की बात करें तो इसमें भी risk high है अगर इसके return की बात करें तीन साल के data को देखें तो यह भी 15-16% के बीच का return इसमें देखा गया है अगर fund AUM की बात करें तो almost 18,000 करोड का something का fund size है जो last है जो equity access asset mutual fund है वो access small cap fund direct है जो small cap category के अंदर आता है इसके भी risk high है return की बात करें तो तीन साल के अंदर 13-14% का return देखने को मिला है और जो fund AUM है वो 294 करोड का देखा गया है अगर कहा जाए equity access asset mutual fund तो इसमें risk high है क्योंकि equity का ratio इसमें ऐसे fundों में ज्यादा होता है और जैसे return भी आप देख सकते हो तीन साल का जो return है वो भी काफी अच्छा है अगर compare करें दूसरे mutual fundों से तो जो चलिए अब next बात करते है best hybrid access asset mutual fund चलिए अब best hybrid access asset mutual fund जान लेते है जो best hybrid fund है access mutual fund के risk इसमें थोड़ा high है अगर तीन साल के return को देखे तो 8.91% का return यहां देखा गया है AUM की बात करें तो 282 crore का total इसका fund AUM है access arbitrage direct plan जो है यह arbitrage category fund के अंदर आता है high इसमें थोड़ा सा medium है अगर इसके तीन साल के return की बात करें तो 6.96% का तीन साल का return है वहीं पर fund size की बात करें तो almost 2000 crore के something 2000 से भी उपर इसका fund AUM है वहीं पर access regular sever fund direct plan के बारे में बात करें तो यह भी एक fund conservative allocation के अंदर आता है इसमें भी थोड़ा medium high risk है अगर इसके तीन साल के return की बात करें तो 6.12% का return है वहीं पर fund AUM 272.19 crore का fund size है access dynamic equity fund direct यह next hybrid access mutual fund है जो dynamic asset allocation है अगर इसके risk की बात करें तो यह भी medium high है तीन साल के return की बात करें तो यहां पर negative return देखने को मिला है और वहीं पर fund AUM की बात करें तो almost 2347 crore का total AUM है कहने का मतलब यह है दोस्तों कि यहां पर वैसे best hybrid fund है जो तीन साल में एक अच्छा return देखने को जिस fundों में मिला है especially access mutual fund की बात कर रहे हैं यहां पर तो best debt access mutual fund के बारे में जानते हैं अगर best debt access mutual fund की बात करें तो यहां पर 5 में लेके आया हैं अगर सबसे पहले बात करें तो access dynamic bond fund direct plan है एक dynamic fund category के अंदर आता है risk जो है वो बहुत medium है अगर तीन साल के return की बात करें तो 8.73% का return यहां देखने को मिला है और fund AUM को देखें तो 129 crore का इसका fund AUM है access strategic bond fund direct plan जो दूसरा plan है medium duration के अंदर आता है और यह भी medium risk है 8.31% का return 3 साल के अंदर देखने को मिला है fund AUM की बात करें तो almost आपको 1239 crore का fund AUM है तीसरा जो fund है access banking and PSU debt fund direct plan है अगर इसके category की बात करें तो banking and PSU के अंदर आता है medium low risk के साथ यह fund है और वहीं पे return की बात करें 8.16% का return यहां देखने को मिला है 3 सान के अंदर और वहीं पे fund AUM की बात करें 4580 का fund AUM है अगर next fund की बात करें तो access sort term fund direct plan है जो category sort division के अंदर आता है वहीं पे अगर risk की बात करें medium low risk है वहीं पे अगर 3 साल के return की बात करें 8.06% का 3 साल का return है fund AUM की बात करें 3051 का यहां पे fund AUM है अगर last जो बात करते हैं access treasury advantage fund direct plan की बात करें low duration category के अंदर आता है और medium low risk के साथ जो 3 साल का return है 7.92% का इसमें 3 साल का return है अगर इसके fund AUM की बात करें तो 1343.52 करोर का इसका fund AUM है तो दोस्तों यह रहा आपका best access mutual fund जो की debt cash category के अंदर भी हमने बात कर लिया iquity category के अंदर भी बात कर लिया hybrid fund के category अंदर हमने बात कर लिया ऐसा mutual fund जो access के best mutual fund है अगर जो best selling mutual fund है वह भी बैने आपको बता दिया best fund access mutual fund के आप वाकई में अगर जाते हो कि अपने portfolio में डेप्ट फंडों को जगदें तो आप इसमें से सलेक्ट कर सकते हो डेप्ट फंड के साथ आपको hybrid fund में भी इन्वेस्ट करना है तो आप hybrid fund भी access mutual fund का select कर सकते हो देखो दोस्तों यह ऐसे fund है जो वाकर भी अभी market में बहुत अच्छे return दे रहे हैं इसलिए आज मैंने फोकस किया है access mutual fund पे focus किया है और ऐसे fund को अगर आप अपने portfolio में एक risk के according अगर रजगा देते हो तो return भी अच्छा ले जाओगे तो दोस्तों आप comment box में आयों जुरूर बताएं कि आपके portfolio में कौन सा ऐसा access mutual fund है और अगर नहीं भी है तो आप कौन सा mutual fund में इंवेस्ट करना चाहते हो आप comment में आके बताएं और हाँ ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी राय दे और अब भी दग नहीं किया है चैनल को subscribe तो subscribe करें लाइक करें अपने दोस्तों के वीच सेयर करें आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे जैन जैभारू